Hello everyone, welcome back my YouTube channel NCERT Maths Hub. आज हम बात करेंगे कार्यपत्रक 59 की, जो कि कक्षा नौवीं के गणित विषय के लिए शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली से 23 नवंबर 2020 के लिए रिलीज़ किया गया है। सो आज का हमारा विषय है वृत्त भाग चार। सो देखिए, हम ये कार्यपत्रक शुरू करें उससे पहले आपको समझ होनी चाहिए वृत्तखंड के बारे में। सो देखिए विद्यार्थियों, वृत्तखंड कैसे बनते हैं और कौन बनाता है। जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि वृत्तखंड एक जीवा और संगत चाप से बनता है। सो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारे पास एक रेखाखंड ए बी है जो वृत्त के आंतरिक भाग में स्थित है और वृत्त को दो बिंदुओं पर स्पर्श करता है, ए और बी पर। तो इस रेखाखंड को हम क्या बोलते हैं, जीवा बोलते हैं। ये ए बी जो रेखाखंड आपका क्या क्या कहलाएगा, जीवा कहलाता है। सो जीवा ए बी और संगत चाप जो कि ए बी है, इसको लघु चाप बोलेंगे। तो आपके लघु चाप क्या है यहाँ पर, ए बी है। सो लघु चाप ए बी और संगत जीवा ए बी ये मिलकर क्या बनाते हैं, लघु वृत्तखंड बनाते हैं। ये आपका लघु वृत्तखंड है, इसको बोलेंगे हम लघु वृत्तखंड। सो याद रखेंगे ये लघु वृत्तखंड है। उसी प्रकार से अगर हम बिंदु कहते हैं, हमारे पास बिंदु P है यहाँ पर, तो ए पी बी जो आपके सामने नजर आ रही है, ये चाप आपकी क्या होगी, दीर्घ चाप होगी। तो इस चाप को बोलते हैं ए पी बी, ये आपकी ये दीर्घ चाप है। तो ये मिलकर क्या बनाएगी, दीर्घ वृत्तखंड है। ये हमें मिलेगा दीर्घ वृत्तखंड। तो जीवा और दीर्घ चाप मिलकर क्या बनाएगी, दीर्घ वृत्तखंड, और लघु चाप और जीवा मिलकर बनाएगी लघु वृत्तखंड। तो ये था आपके वृत्तखंड के बारे में, इसके बारे में आपको समझ होनी चाहिए। तो हम यह सीख चुके हैं कि एक चाप के द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग के किसी भी बिंदु पर अंतरित कोण का दोगुना होता है। यह हमने पिछले प्रमेय में पढ़ लिया है। सो देखिए ये थ्योरम, ये प्रमेय क्या कहती है कि अगर एक चाप केंद्र पर एक अंतरित कोण अंतरित करती है, कोण बनाती है, जैसा कि हम कह रहे हैं कि हमारे पास एक ए बी एक लघु चाप है जो कि वृत्त पर केंद्र, वृत्त के केंद्र ओ पर क्या बनाती है, एक कोण बनाती है ए ओ बी, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो यही चाप क्या है, वृत्त के किसी अन्य बिंदु पी पर एक कोण अंतरित करती है ए पी बी। तो जो वृत्त के केंद्र पर बना कोण ए ओ बी है, ये वो क्या होगा, कोण ए पी बी का दुगना होगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कोण ए ओ बी ये दुगना होगा किसका, कोण ए पी बी का। ये हमने पिछले प्रमेय में पढ़ लिया है। तो कोण ए पी बी क्या होगा, ए ओ बी का आधा होगा, या हम कह सकते हैं कोण ए ओ बी जो है वो क्या ए पी बी का दुगना होगा। जो केंद्र पर बना कोण है वो दुगना होगा इस कोण का, या हम कह सकते हैं ये कोण है केंद्र पर बने कोण का आधा। सो देखिए पी ओ क्यू, जैसा कि अब आप देख सकते हैं आकृति में आपके सामने दिया गया है एक वृत्त जिसका केंद्र बिंदु ओ है और केंद्र में बना कोण क्या है, पी ओ क्यू। तो पी ओ क्यू क्या है, दुगना है किसका, कोण पी ए क्यू का। सो कोण पी ओ क्यू दुगना है किसका, पी ए क्यू का। मान लीजिए आकृति में हम पी और क्यू को मिलाकर जीवा पी क्यू बनाते हैं। पी क्यू को मिला दीजिए तो हमें इस प्रकार से दिखेगा, जो कि एक जीवा है। सो कोण पी ए क्यू को वृत्तखंड पी ए क्यू में बना कोण भी कहते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कोण पी ए क्यू हमारा कहाँ है, वृत्तखंड पी ए क्यू पी में बना है।
तो अगर हम वृत्त के किसी अन्य इसी भाग पर एक और बिंदु सी लें तो हम पाएंगे, देखिए आपके सामने कोण बिंदु हमने सी लिया तो कोण आपके सामने कौन सा पी सी क्यू है। सो पी सी क्यू क्या होगा, आधा होगा कोण किससे, पी ओ क्यू का, या हम कहेंगे पी ओ क्यू दुगना होगा पी सी क्यू का। सो हम कह सकते हैं पी ओ क्यू जो कि डबल है पी सी क्यू का। सो केंद्र पर बना कोण किसी अन्य किसी बिंदु पर बने कोण से दुगना होता है, इसलिए पी ओ क्यू बराबर है दो गुना में पी सी क्यू। उसी प्रकार से पी ओ क्यू किसके दुगना होगा, पी ए क्यू का दुगना भी होगा, तो पी ओ क्यू बराबर है दो गुना में पी ए क्यू। सो आप देख सकते हैं बाएं पक्ष में हमारे पास क्या है, P O Q, P O Q, तो दाएं पक्ष भी बराबर होगा। उनके दाएं पक्ष बराबर करने पे दो दो आपका कट जाएगा, तो हमें मिलेगा पी ए क्यू बराबर है P C Q. So P A Q बराबर P C Q. So P A Q और पी सी क्यू ये दोनों कोण आपके बराबर हैं। सो हम कह सकते हैं कोण ए बराबर कोण सी, ये दोनों कोण आपके बराबर हो जाते हैं, कोण ए और सी। और आप देख सकते हैं ये दोनों कहाँ दीर्घ वृत्तखंड में बने कोण हैं, जो कि एक ही वृत्तखंड में बने कोण हम कह सकते हैं। तो हमने पाया कि जीवा पी क्यू से बने वृत्तखंड में पी क्यू आधार पर बने वृत्त के वृत्त पर बने दोनों कोण बराबर हैं। सो अतः हम कह सकते हैं कि एक ही वृत्तखंड में बने कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। सो देखिए दोनों ही कोण कहाँ बने हैं, पी क्यू जीवा के द्वारा बनाए गए दीर्घ वृत्तखंड में बने कोण हैं, और दोनों ही कहाँ एक ही वृत्तखंड दीर्घ वृत्तखंड में दोनों के कोण का मान क्या समान है। तो अतः हम कह सकते हैं कि एक ही वृत्तखंड के कोण क्या होते हैं, समान होते हैं। आकृति में जैसा कि आप देख सकते हैं, आकृति दो में आप देख सकते हैं हमारे सामने एक वृत्त दिया गया है जिसका केंद्र बिंदु क्या हमारे पास ओ है। सो एम एन हमारी क्या है, लंबी जीवा है, जो कि सबसे लंबी जीवा है जो कि केंद्र से पास कर रही है। इसको हम क्या बोलेंगे, वृत्त का व्यास भी कहेंगे। जो सबसे लंबी जीवा होती है वो क्या वृत्त का व्यास कहलाती है। तो जीवा एम एन हमारी क्या वृत्त की व्यास है, वृत्त को दो बराबर भागों में बांट रही है। तो ये जीवा सबसे लंबी जीवा वृत्त को दो भाग, बराबर भागों में बांट देती है, जिसको हम बोलते हैं अर्धवृत्त। ये आपके दो अर्धवृत्त आपको मिल जाते हैं, दो अर्धवृत्त मतलब दो आधे आधे वृत्त हमारे पास हैं। सो दोनों बराबर वृत्तखंडों को हम क्या कहते हैं, अर्धवृत्त भी कहते हैं। तो हम देखते हैं कि जो कोण हमारा कोण केंद्र पर बना कोण है वो अन्य किसी भी बने कोण से दुगना होता है। तो एम ओ एन जो आपका कोण है वो क्या होगा, दुगना होगा किसका, एम ए एन का। अब क्योंकि एम ओ एन क्या एक सीधी रेखाखंड है तो ये केंद्र पर बना कोण कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। एक चाप द्वारा केंद्र पर बने अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग पर बने किसी भी अन्य कोण से दुगना होता है। अतः हम कह सकते हैं कि एम ओ एन क्या होगा, एम ए एन का दुगना होगा। परंतु एम ओ एन क्या है, देखिए एम ओ एन क्या एक सीधी रेखा पर बना कोण है तो इसको हम एक सौ अस्सी डिग्री कहेंगे, बराबर किसके होगा, दो गुना में एम ए एन। सो देखिए दो से इधर भाग करेंगे मिलेगा नब्बे डिग्री, तो हमें एन मिल जाता है नब्बे डिग्री। इस प्रकार हम कह सकते हैं वृत्त के एक और गुण पाते हैं हमें, एक और थ्योरम मिल जाता है, एक और रिजल्ट मिल जाता है हमें कि अर्धवृत्त में बना कोण क्या होता है, समकोण होता है। तो अर्धवृत्त का कोण क्या होता है, समकोण होता है। ये रिजल्ट भी आप याद रखेंगे।
अब देखते हैं हमारे पास एक उदाहरण दिया गया, जैसा कि आप देख सकते हैं कि आकृति में हमें दिया गया पी क्यू आर, ये कोण आपको दिया गया 110 डिग्री का, जहां पी क्यू तथा आर केंद्र ओ वाले वृत्त पर स्थित बिंदु है। तो पी क्यू और आर तीन बिंदु में दिए गए वृत्त पर, हमें ओ पी आर ज्ञात करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ओ पी आर मतलब हमें कोण नंबर तीन हमें ज्ञात करना है, क्योंकि आप देख सकते हैं ओ आर और ओ पी क्या हमारे पास दोनों वृत्त की त्रिज्याएं हैं, तो इनके सम्मुख कोण भी बराबर होंगे क्योंकि दोनों त्रिज्याएं समान हैं। तो और ये त्रिभुज ओ पी आर क्या है, समद्विबाहु त्रिभुज है, तो समान भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, तो कोण तीन और कोण चार आपके बराबर होंगे। और हमें देखिए कोण एक और कोण दो कहाँ केंद्र पर दिए गए, इन दोनों कोण का योग कितना होगा, 360 डिग्री होगा। तो पहले हम कोण एक ज्ञात कर लेते हैं, कोण एक से हम दो कोण दो ज्ञात कर लेंगे, फिर तीन और चार हम ज्ञात कर लेंगे। सो जैसा कि आप देख सकते हैं हमें दिया गया है कोण पी क्यू आर बराबर 110 degree. So P Q R जो जैसा कि आप देख सकते हैं केंद्र पर बना कोण एक है, सो केंद्र पर बना कोण क्या होगा, इस कोण का दुगना होगा, तो हमें मिलेगा two into P Q R जो कि होगा two into one hundred ten degree बराबर होगा 220 डिग्री। तो हमें एंगल वन जो कि आपका कोण एक है, कोण एक हमें मिल जाता है 220 डिग्री। अब देखिए एक और दो का योग कितना है, 360 डिग्री, क्योंकि केंद्र में बने कोण है। सो कोण एक जमा कोण दो कितना होगा, 360 डिग्री। सो कोण दो कितना हो जाएगा, 360 माइनस दो सौ बीस, सो 360 माइनस टू ट्वेंटी हमें मिलेगा 140 डिग्री। तो आपको एंगल टू मिल जाता 140 डिग्री। सो अब देखिए त्रिभुज ओ पी आर में angle two plus two three plus four, देखिए दो प्लस तीन प्लस चार कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री, क्योंकि त्रिभुज के आंतरिक कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। और जबकि तीन और चार दोनों क्या बराबर हैं, तो हम तीन को भी क्या लिख सकते हैं, चार लिख सकते हैं, चार को भी हम तीन लिख सकते हैं। तो कोण दो जमा तीन जमा तीन बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। कोण दो का मान कितना हमारे पास 140 डिग्री है, तो एक सौ अस्सी माइनस एक सौ चालीस बराबर होगा चालीस डिग्री। सो दुगना होगा किसके, कोण तीन का बराबर होगा एक सौ चालीस डिग्री। सो कोण तीन का मान आएगा चालीस बटा दो जो कि होगा बीस डिग्री। सो हमें कोण तीन का मान मिल जाता है बीस डिग्री। और कोण तीन क्या हमारा ओ पी आर, तो हम कह सकते हैं ओ पी आर बराबर है बीस डिग्री। सो ओ पी आर बराबर होगा ओ आर पी बराबर बीस डिग्री। सो ये था आपका उदाहरण। अब हमें अभ्यास के लिए दो प्रश्न दिए गए हैं, इनको हल करने का प्रयास करते हैं। सो जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर दिया गया पहला प्रश्न, एक वृत्त पर बिंदु ए बी सी और डी हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं बिंदु ए बी सी और डी हैं। ए सी और बी डी एक बिंदु ई पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं कि बी ई सी बराबर हमें दिया गया 130 डिग्री और ई सी डी बराबर है 20 डिग्री। तो हमें ये कोण दिया गया 130 डिग्री और ये दिया गया हमें 20 डिग्री। तो बी ए सी ज्ञात कीजिए, हमें बी ए सी ज्ञात करना है। सो देखिए कि बी ई सी हमें दिया गया है, दिया है 130 डिग्री और ई सी डी हमें दिया गया 20 डिग्री। अब हमें ज्ञात करना है, देखिए अब आप देख सकते हैं बी ई डी एक स्ट्रेट लाइन, एक सीधी रेखा है। सो सीधी रेखाखंड पर बने कोण कितना होते हैं, 180 डिग्री का होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। सो बी ई सी और डी ई सी मिलकर दोनों कितने बनाएंगे, 180 degree. So D E C plus B E C बराबर 180 डिग्री, एक ही रेखा पर बने कोण। सो डी ई सी जमा बी ई सी हमें दिया गया 130 डिग्री, तो रख दीजिए इसका मान डी ई सी जमा में 130 डिग्री बराबर 180 डिग्री।
सो डी ई सी का मान मिल जाएगा एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तीस बराबर एक सौ पच बराबर पचास डिग्री, जैसा कि आप देख सकते हैं। सो अब त्रिभुज डी ई सी में देखिए आप, त्रिभुज डी ई सी हमारे पास त्रिभुज ये है, ये मान हमें मिल गया कितना 50 डिग्री, जैसा कि आप देख सकते हैं। सो कोण डी जमा ई जमा सी बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, त्रिभुज के आंतरिक कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। सो कोण डी जमा में पचास, क्योंकि हमने ज्ञात कर लिया है और बीस हमें दिया गया है, सो बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। तो अब कोण डी जमा सत्तर बराबर एक सौ अस्सी डिग्री और कोण डी का मान कितना होगा एक सौ अस्सी माइनस सत्तर बराबर एक सौ दस डिग्री। सो हमें कोण डी मिल जाता है एक सौ दस डिग्री का, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पाएंगे कि हमें कोण डी का मान मिल जाता है एक सौ दस डिग्री। ये कितना एक सौ दस डिग्री है। अब आप देख सकते हैं कोण बी ए डी ये कोण और बी डी सी ये कोण दोनों कहाँ है, एक ही वृत्तखंड में बने कोण है, क्योंकि बी सी आपकी जीवा है और ये आप एक वृत्तखंड बना रहे हैं। दोनों ही कोण ए और कोण डी कहाँ है, समान वृत्तखंड में बने कोण है, तो इनका मान क्या होगा, बराबर होगा। जो मान डी का है वही मान ए का होगा, क्योंकि डी कितना एक सौ दस डिग्री है तो ए भी कितना होगा एक सौ दस डिग्री होगा। सो जैसा कि आप देख सकते हैं, परंतु बी ए सी बराबर जो कोण आपका कोण डी है, दोनों एक ही वृत्तखंड में बने कोण है जो कि बराबर होते हैं, अतः हम कह सकते हैं बी ए सी भी कितना होगा एक सौ दस डिग्री होगा। तो हमें मिल जाता है बी ए सी जो कि हमें ज्ञात करना था कितना एक सौ दस डिग्री। प्रश्न नंबर दो में देखते हैं कि आकृति में केंद्र ओ वाले एक वृत्त पर तीन बिंदु इस प्रकार हैं कि बी ओ सी हमें दिया गया है तीस डिग्री, जैसा कि आप देख सकते हैं, और ए ओ बी हमें दिया गया पचास डिग्री। यदि चाप ए बी सी के अतिरिक्त वृत्त पर डी बिंदु है, जैसा कि आप देख सकते हैं बिंदु डी हमें दिया गया है, तो ए डी सी हमें ज्ञात करना है। सो हमें कोण ए डी सी ज्ञात करना है। सो हमें दिया गया है ए ओ बी जो कि पचास डिग्री है, बी ओ सी हमें दिया गया तीस डिग्री है, तो ए ओ सी क्या होगा, इन दोनों का योग होगा जो कि ए ओ बी जमा बी ओ सी होगा, पचास जमा तीस बराबर अस्सी डिग्री। सो हमें ए ओ सी मिल जाता है एटी डिग्री, क्योंकि एक चाप द्वारा केंद्र पर बना अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग पर बने कोण का दुगना होता है, इसलिए कोण ए ओ सी क्या होगा, दुगना होगा ए डी सी का, परंतु ए डी सी हमें ज्ञात करना है तो ये दो उधर चला जाएगा। सो ए डी सी मिल जाता है एक बटा दो किसका, ए ओ सी का, मतलब ए ओ सी का आधा होगा। सो जो केंद्र बने कोण का आधा होगा वो क्या होगा हमारे पास, अन्य बिंदु पर बना कोण जो कि ए डी सी होगा। सो ए डी सी क्या होगा, केंद्र पर बने कोण का आधा होगा जो कि अस्सी डिग्री का आधा है जो कि चालीस डिग्री। तो अतः मिल जाता है हमें ए ओ सी बराबर चालीस डिग्री। सो सो हमें ए डी सी, सॉरी ये ए डी सी आपको ए डी सी मिल जाता है चालीस डिग्री। सो अतः ए डी सी बराबर है चालीस डिग्री, इसको ए डी सी कहेंगे, ए डी सी बराबर है चालीस डिग्री। ये थी आपकी worksheet number fifty nine. So if you learn from this video then please do subscribe my channel and share this video as much as you can. Thanks for watching.